यह देखिए मामलेट बनके तयार है यह देखिए अब यह जब चंडा होगा अब देखिए काफी घर में बहुत मज़े का गुड़ में बने तो आप भी बनाईएगा मैं पराटे के साथ आपको उखा के दिखाती हूं अच्कल गाजर का पी सीजन है और कीनू का भी है तो मज बनागे रखें अगर आपको हल्की तुर्शी नहीं पसंदे करवाट नहीं पसंदे तो आप चलके जो कीनों के चलके उसको वाइट कर सकते हैं अब भी बनाईए एंजोई की जो में ज़रूद है आपकी रेस्पी कैसे बनी आइए देखते हैं हमने कैरेट और मामलेट कैसे करें जोसी हुआ हुआ है यह कैरेट और आरेंज के मामलेट यह मैने पीलाइए तो इसको हम घ्रेक करना शुरू करते हैं कारी इसमारी ने लो sap ग्रेक्रेट हो चुकी हैं अब की दूस्वाचता लगाएंगे मोड और इसी अंदर हम और इंज यूस भी निकालेंगे जिए यह रहां जिन्दगी बिल्कुल ऐसा कर दिया हल्वा तो यह पर हम लगाएंगे यह और यह जूस निकलना शुरूब जूस निकालने हैं इस तरह चेखेश और निकाल कि इसमें चला रहे हैं यह और इंग जूस सब निकल कि इसमें चलागी है आप इसे हम पकाने चड़ाते हैं यह देखे यह मैंने चड़ा दिये नौन सित्तान में एक किलो गाजर और छे और इंज का जूस अब जो और इंग की चिलके हैं उसको भी बारी बारी काटती हैं यह देखे हलकलका पकना शुरूर हो गया है और दूसरी साइट पे मैंने जो करवाहत होती है और यह जोज करवाहत को चाही से जोट के बांगए और चाण किसमा डाल दूंगी अब इसमें हम डालेंगे इतिदाल में इस्तामाल करें तो नुकसान दे नहीं है लेकिन एकसेस आफ एवरीटिंग इस बार आप कोई चीज भी जादा समाल करें तो आपको नुकसान करेंगी तब यह चड़ावाएं यहां पर यह यहां पर चड़ावाएं तो आप दोनों हो जाते हैं तो फिर मैं जब पीस केस में डालेंगे तो पर जब दालती हैं तो आपको दिखाती हो इसको एक हॉल आगे है यह चूला बन और इसको हम स्ट्रेंट कर लेंगे यह हम त्रेंद करके और यह हम गाज़र वालेमें डालते हैं ठीक है उसका पानी बचर जिए दो दाने बचेंवर रूख लेते अब यह हो रहा है हो जाता है तो ड्राय हो जाता है पर मैं आपको दिखाती हूँ कि यह सादार इलाइची है दो तीन स्टिक सिनिमन की है थोड़े से पांच क्लोग्स है इसको ग्राइंड करते हैं पर चान के डालेंगे बलकर मैं अःसा करते हूं ग्रैंड कर लेती बार ऑधी क्राइची ने अब इस एक चान नच चीनी के साथ लाग इलाइची और दाचीनी यह जो मैंने पीसा था चीनी के साथ वो चान के इसलिए डाल रही हूँ कि इसके अंदर ना ब्रैनियोज ना है यह जो हलका सा बीच में आ जाता है देखें जैसे यह तो यह ना है यह हम रख देंगे इसको भी फेकें गे लिए चाहे बनाएंगे उसमें डाल देंगे इसमें मामगें डाने के इसको अर्फ़ी स्कून राव य्जल्ग आरेश वे निकलेगा और इसी लावन का पर प्रिए दिन आ बचा आ डाथेंगे तो मैं पूरा क्र लेटीती आपको धाटों में की कर दिए और भीं का जैस्ट पिनारे निकाल के इसमें डाला चूरा है यही जो मैंने किया था जैस जिसका निकाला था उसी एक लैमन का जूस भी डालेंगे हम ठीक है यह हो क्या और दो चम्मच मैं डालूंगी अर्के गुलाँ और अब इसके बाद हम डालेंगे गुल यह देखे हैं हलका सा होगे अब थोड़ा सा हाफ कप के खरीब पानी बचा होगा मैंने इसमें हाफ केजी गुल डाला है आप लोग इसकी जगा जब अगर शकर यूज करना चाहते हैं आप 500 ग्राम्स इसमें शुगर यूज करेंगे म इसमें डाबिटिक में हस्बिन इस डाबिटिक सो गुड़ फर अस और मैं वैसे भी किसान को फाइदा देना चाहिए मैं अगर डाबिटिक नहीं भी होती तब भी मैं गोड़ यूज करती बिकर्स आइधिंग कि किसान इतनी मेनत करता है उसका इतना जड़ नहीं मिलता को फाइदा हो तो अब यह हम इसे पकाएंगे 10 मिनट तक और 10 मिनट के बाद ही हमारा जाम रेडी है मैं आपको बताओंगी कि रेडी की क्या निशानी है अब 10 मिनट के हम इसे पकने को छोड़े हमाला टेक्स्ट्र देने के लिए ना मैं थोड़ा उसको प्योड़े यह देखें जाम बनके तयार है हमारा यह देखें साइट पर न कोई जूस नहीं आ रहा है यह बनके तयार है चंड़ाओं के प्लावर जमें जाता है चंड़ा हो जाता है पर आपको दिखाएंगे